वक्त एक जैसा नहीं रहता साहब उन्हें भी रोना पड़ता है जो दूसरों को रुलाते हैं नेक इंसान बनने के लिए वैसे ही कोशिस करू जैसे खुबसुरत दिखने के लिए करते हो रिस्ते कभी जिन्दगी के साथ नहीं चलते रिस्ते एक बार बनते हैं फिर जिन्दगी रिस्तों के साथ चलती है आईना आज फिर रिस्वत लेते पकड़ा गया दिल में दर्द था और चहरा हसता हुआ पकड़ा गया तमन्ना थी कि कोई तूट कर चाहे हमें मगर हम खुद ही तूट गए किसी को चाहते चाहते जिन्दगी भी कितनी अजीब है मुस्कुराओ तो लोग जलते हैं तन्धा रहो तो सवाल करते हैं अंदर तक तोड देते हैं वो आसू जो रात के अंधेरे में चुपचाप निकलते हैं यदि कोई तुम्हें नजर अंदास कर दे तो बुरा मत मानना क्योंकि लोग अक्सर अपनी हैसियत से बाहर महंगी चीज को नजर अंदास कर देते हैं अगर दो लोगों में कभी लड़ाई ना हो तो समस लेना रिस्ता दिल से नहीं दिमाग से निभाया जा रहा है तब्यत पुछने वाला इंसान धूनो वशीहत और हैशियत पुछने वाले तो बहुत से मिल जाएंगे मुस्किल में साथ छोड़ देने वाला कितना भी अपना क्यों ना हो दिल से उतर ही जाता है बुरा वक्त है बदल जाएगा लेकिन बदले हुए लोग हमेशा याद रहेंगे सिर्फ धोखा देना ही धोखा नहीं होता बलकि किसी के साथ अपने पन का ना टक करना उससे भी बड़ा धोखा है मेरी गलतिया मुझसे कहो दूसरों से नहीं क्योंकि सुधारना मुझे है दूसरों को नहीं करने दो जो आपकी बुराई करते हैं ऐसी छोटी छोटी हरकते छोटे लोग ही करते हैं तोटी हुवी चीजें हमेशा तकलीफ ही देती है जैसे दिल, नीन, भरोशा और सबसे जादा उमीद हिम्मत मत खोना अभी बहुत आगे जाना है जिन्होंने कहा था तेरे बस का नहीं है उनको भी करके दिखाना है इनसान का व्यक्तितु तभी उभर के आता है जववा अपनों से ठोकर खाता है अकेले कमाते हो और पुरा घर खाता है तो घमंड मत करना उपर वाले को धर्नेवात कहना कि इस भले काम के लिए भगवान ने आपको चुना है कभी भी किसी पर आख बन करके भरोशा ना करे क्योंकि यह दुनिया इतने भी अच्छी नहीं है कि आपके भरोशों को कायम रख सके प्रेम और मौद में एक यही समानता है ना ये उम्र देखती है ना वक्त और ना जगा अर्स्त होता सूरज इस बात का प्रतीक है कि अंत भी इतना खुबसूरत है कि अंत भी इतना खुबसूरत हो सकता है नियत साफ और मकसद सही हो तो यकीनन किसी ना किसी रूप में इस्वराब की मदद जरूर करते हैं वक्त वो तराजू है जो बुरे वक्त में अपनों का वजन बता देता है हर रिस्ता एक पंची की तरह होता है अगर आप उसे कसकर पकड़ लेते हो तो वो मर जाता है अगर आप उसे धीला पकड़ते हो तो वो उर जाता है लेकिन अगर आप उसे प्यार से पकड़ लेते हो तो वो हमेशा आपके साथ रहता है हम जिन के लिए रोते हैं अक्सर वहलुक किसी और के होते हैं खुद को इतना ग्यानी मत समझो कि लोग आपको पागल समझने लग जाए अपनापन, परवा, आदर और थोड़ा समय यह वो दौलत है जो हमारे अपने हम से चाहते हैं जिस व्यक्ति ने अपनी आदते बदल ली वो कल बदल जाएगा जिसने नहीं बदली उसके साथ कल भी वही होगा जो आज होता आया है उन लोगों से बच कर रहना चाहिए जो आपको अपने दिल में नहीं दिमाग में रखते हो एक बात हमेशा याद रखना जनाब कि जो इनसान दूसरों की बाते तुम्हें बताता है वो तुम्हारी बाते भी दूसरों को बताता होगा जो आपको तकलीफ में देख कर रो पड़े वो आपको कभी तकलीफ नहीं दे शकता मैंने हर किस्म के लोग देखे मेरी जिन्दगी में मदद लेकर शुक्रिया बोलने वाले भी और मदद लेकर बेवकूफ बोलने वाले भी मतलब की बात समझना आम लोगों की पहचान है लेकिन बात का मतलब समझना खास लोगों की पहचान है इनसान उन चीजों से कम बिमार होता है जो वो खाता है ज्यादा बिमार तो वो उन चीजों से हो रहा होता है जो उसे अंदर ही अंदर खा रही होती है किसी के कहने से यदि अच्छा या बुरा होनी लगे तो वह संसार्ट या तो स्वर्ग बन जाए या पूरी तरह से नड़ इसलिए ये ध्यान मत दो कि कौन क्या कहता है बस वो करो जो अच्छा है और सच्छा है जब तक खुद दर्द से ना गुजरो दूसरों के दर्द का एहसास नहीं होता संबंदों को सिर्फ समय की ही नहीं समझ की जरूरत होती है सच बोलने का अगर शौक है तो तनहा चलने का भी होसला रखो जितनी भीर बढ़ रही है जमाने में लोग उतने ही अकेले हो तेजा रहे हैं अपने आपको किसी के साथ का आदी ना बनाईए वरना आपकी खुश्या उसकी फुर्शत और मूट की मोहतास होकर रह जाएगी मतलबी हम थे जो ने क्या क्या समझ बैठे वो तो सिर्फ वक्त बिता रहे थे और हम प्यार समझ बैठे जहां अपनों के सामने अपनी सच्चाई साबित करनी पड़े वहां हम बुरे ही ठीक हैं एक बहतर जिंदगी जीने के लिए यह स्विकार करना जरूरी है कि सब कुछ हर किसी को नहीं मिलता जादा सोचने की जरूरत नहीं है क्योंकि लोगों की तो आदत होती है सामने सलाम और पीट पीछे बदनाम करने की लोग कहते हैं कि माफ कर देना चाहिए मगर इनसान की गलतियां माफ की जाती है साहब चला किया नहीं जीवन में सक्त होना भी जरूरी है लोग पीजाते समंदर अगर खारा नहीं होता अगर आप दुनिया को दिखाने के लिए कुछ कर रहे हो तो आप दुनिया के सबसे बड़े मुर्खों क्योंकि दिखावा करने वाले का अकसर तमाशा बन जाता है आप जैसे हैं वैसे रहे इनसान का वहवार भी कुछ हाथी के दाथ जैसा ही हो गया है खाने के और दिखाने के और जिन्दगी में इतना सबक तो मिल गया है फिक्र में रहोगे तो खुद जलोगे और बेफिक्र रहोगे तो दुनिया जलेगी जिनसे कोई उमीद नहीं होती अकसर वही लोग बुरे वक्त में हमारा साथ निभाजाते हैं जब दुआ मांगो तो सबके लिए मांगो क्या पता किसी के किस्मत आपकी दुआ की मोहताज हो फलदार पेड और गुनवान वैक्ती ही जुकते हैं सुखा पेड और मुर्क वैक्ती कभी नहीं जुकते कदर किरदार की होती है वरन्ना कद में तो साया भी इन्सान से बड़ होता है चिराग से ना पूछो बागी तेल कितना है सासों से ना पूछो बागी खेल कितना है पूछो उन कफन में लिप्टे हुए मुर्दों से जिन्दगी में गम और कफन में चैन कितना है जिसम छूके तो कोई भी गुजर सकता है रूह को छूता है कोई हजारों में से कास उस जाते हुवे वक्त को रोक सकते आपके साथ गुजरा हुआ हर लमहा जोड सकते ना जाने कितनी यादे आपने दी हमें कास जिन्दगी को हम पीछे मोर सकते बचपन कितना खुबशूरत था तब खिलोना जिन्दगी थे आज जिन्दगी खिलोना है प्यार नहीं बिगता किसी के लिए मगर इनसान बिगजाता है अपने मतलब के लिए जब तक रास्ते समझ में आते हैं तब तक लोटने का वप्त हो जाता है यही जिन्दगी है गलत फैमी में जिने का मज़ा ही कुछ और है वरना हकीकत तो अक्सर रुला देती है वक्त बदलते देर नहीं लगती इसलिए कभी हद से ज़ादा फूलो मत और अपनों को कभी भूलो मत